हेलो बच्चों, आज हम लोग सीखेंगे स्वर वर्ण की जो मात्रा है उससे हम एक एक शब्द बनाएंगे। ठीक है बच्चों, तो आप लोगों को पता है स्वर वर्ण कितने होते हैं? ग्यारह। ठीक है, तो अ की मात्रा क्या होती है? अ की मात्रा अ, मतलब अ के साथ कुछ भी नहीं लगा। ठीक है, आ की मात्रा, आ की मात्रा एक लकीर होती है। ठीक है, ये हो गई आ की मात्रा। हर सही, हर सही को हम ऐसे लिखेंगे। ठीक है, दीर्घई शब्द के पीछे से लगेगी। हरसऊ दुर्गऊ। री छोटी सी जैसे लिखते हैं उसी तरह। ए, ए, ओ, औ, अह, अहा। ठीक है, अब ये चीज़ समझ गए। ये स्वर वर्ण की सभी की क्या है, ये मात्राएं हैं। अब इससे हमें शब्द बनाना है। ठीक है, अब अ में कुछ नहीं लगा तो कोई शब्द बताओ बच्चों, जैसे अनार होगा, अदरक होगा, अ द र क, अदरक। ठीक है, आ से, आ से आम या आ से आज बोलते हैं ना हम लोग, आज सोमवार है। हर सही से किताब, क में हर्षिकार, तो में आकार, ब, किताब। ठीक है बच्चों, बोल बोल के लिखना है। हर्षिकार, दीर्घिकार, क में दीर्घिकार, ल, कील। हर्षउकार, हर्षउकार क्या होगा? हर्षउ से शब्द बनाओ। हर्षउ से शब्द क्या बनेगा? हर्षउ से बनेगा क में हर्षउकार, ल, कूल। दुर्गुकार, फूल। ठीक है बच्चों, री, री से आप सभी को पता है, री से क्या होता है? ऋषि, ऋषि। अब इससे क्या बनेगा हमारा? एक आर से क में एक आर, ल में आकार, क्या हो गया? केला। ठीक है, अब एक आर, एक आर से क्या बन जाएगा? सैर, सौ में एक आर, र, सैर। ठीक है, ओकार से क्या बन जाएगा? रोली, रो, रो में ओकार, ल में दीर्घिकार, रोली। ठीक है, अब औकार से क्या बनाएंगे हम? औकार से बनाएंगे औ, औकार की मात्रा दे दिए, औ जा र औजार। अह से क्या बनाएंगे? अह से झंडा, आप सभी को पता है ना, झंड, र में अंश और ड में आकार, झंडा। अब इससे क्या बनेगा? नमः। अह से नमः। हम लोग पूजा करते वक्त तो बोलते हैं ना ओम नमः शिवाय, तो वही है न म अह, इसे हम बोलेंगे अह। तो ये आप लोगों को समझ में आ गई। अब कितने स्वर वर्ण हैं हम गिन लेते हैं। अ आ हर्षई दीर्घई हर्षऊ दुर्गऊ री ए ए ओ औ। इतने दूर तक बच्चों क्या है? ये है स्वर वर्ण, ठीक है। लेकिन अह और अह इन दोनों को भी स्वर वर्ण के साथ लिखा जाता है। लेकिन आप इन चीज़ों को याद रखें कि अह और अह और अह जो है ये क्या है? आयोग वाह है। इसे हम क्या बोलते हैं? आयोग वाह, ठीक है। ओके बच्चों, आप लोगों को याद रहेगा, ठीक है। So I hope you all like this video. So please like, share and subscribe my channel Child Login by N Verma. Okay, please subscribe.